नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। मैं हूं आपके साथ शिप्रा सैनी। फिल्म laal singh chaddha जो कि Box Office पर पूरी तरीके से फ्लॉप हो चुकी है, फिल्म को Boycott ट्रेंड का सामना करना पड़ा, जिसकी वजह से इस तरीके से बुरा हाल फिल्म का Box Office पर हुआ है। लेकिन फिल्म laal singh chaddha को लेकर लगातार बॉलीवुड से रिएक्शंस सामने आ रहे हैं। कुछ बॉलीवुड के स्टार्स ऐसे हैं जिन्होंने laal singh chaddha के समर्थन में ट्वीट किया, लेकिन वहीं अब Anupam Kher की ओर से laal singh chaddha को लेकर रिएक्शन दिया गया है और उन्होंने फिल्म के फ्लॉप होने पर कहीं ना कहीं फिल्म के एक्टर Aamir Khan को ही जिम्मेदार ठहरा है। इंडिया टुडे से बातचीत करते हुए आ, साफ तौर पर Anupam Kher ने ये कहा है कि अगर आपने कुछ बयान दिए हैं तो निश्चित रूप से परिणाम बाद में कष्टदायक होंगे। यानी साफ तौर पर Aamir Khan के उन बयानों का जिक्र Anupam Kher की ओर से किया गया है, जिसका खामियाजा उन्हें इस तरीके से भुगतना पड़ा है कि जब चार साल बाद उन्होंने फिल्म की और वो फिल्म भी इस तरीके से Boycott हुई, इस तरह से Box Office पर बुरा हाल उस फिल्म का हुआ है। तो इसको लेकर ही Anupam Kher ने आ, ये जो है रिएक्शन उनका सामने आया है। दरअसल laal singh chaddha जो कि Aamir Khan और Kareena Kapoor खान की फिल्म थी, आ, वो पोस्टर रिलीज के साथ ही सुर्खियों में आ गई थी और तमाम लोग फिल्म का Boycott कर रहे थे। तमाम लोगों का ये कहना था कि वो इस बार इन तमाम बॉलीवुड के कलाकारों को सबक सिखाएंगे, जिस तरीके से ये देश के खिलाफ बयान देते हैं, जिस तरह से ये विशेष वर्ग को टारगेट करते हैं, एक खास धर्म को ये टारगेट करते हैं, किस तरह से ये हिंदू देवी देवताओं का अपमान इनकी फिल्मों के जरिए किया जाता है। ये तमाम चीज़ें जो हैं वो कहीं ना कहीं दर्शकों को ध्यान थी और यही वजह है कि इस तरह से फिल्म को इसका खामियाजा भुगतना पड़ा है। और इतना ही नहीं, Aamir Khan के बयान भी उसमें शामिल हैं। Kareena Kapoor खान का बयान भी जो नेपोटिज्म को लेकर दिया गया था वो भी दर्शक नहीं भूले और यही वजह है कि इस तरीके से laal singh chaddha जो कि Aamir Khan के एक ड्रीम प्रोजेक्ट वाली फिल्म थी, वो इस तरह से फ्लॉप हुई कि आ, कहीं ना कहीं Aamir Khan और Kareena Kapoor खान को परेशानी में डाल दिया है। अब लगातार फिल्म को लेकर रिएक्शन सामने आ रहे हैं और इसी कड़ी में अब Anupam Kher ने laal singh chaddha के Boycott ट्रेंड के लिए Aamir Khan को ही जिम्मेदार ठहरा है। Anupam Kher ने कहा है कि अगर किसी को लगता है कि उन्हें एक ट्रेंड शुरू करना चाहिए तो वो ऐसा करने के लिए पूरी तरीके से स्वतंत्र हैं। Twitter पर आए दिन नए ट्रेंड आ रहे हैं, लेकिन अगर आपने कुछ बयान दिए हैं तो निश्चित रूप से परिणाम बाद में कष्टदायक होंगे, ये उनकी तरफ से कहा गया है। आपको ये बता दें कि बॉलीवुड एक्टर Aamir Khan ने 2015 में नई दिल्ली में Ramnath Goenka excellence in journalism award में कुछ ऐसा कह दिया था जिस पर कई लोगों ने आपत्ति जाहिर की थी। उन्होंने ये कहा था कि वो देश में होने वाली घटनाओं से चिंतित महसूस करते हैं। उनकी पत्नी किरण राव ने यहाँ तक सुझाव दिया था कि उन्हें देश छोड़ देना चाहिए, ये भी Aamir Khan की ओर से कहा गया था। आमिर के इस कमेंट पर उन्हें काफी ज्यादा ट्रोल का सामना करना पड़ा था। उस वक्त भी Aamir Khan सवालों के घेरे में थे और वहीं Anupam Kher ने भी Aamir Khan पर निशाना साधते हुए कई ट्वीट करते हुए सवाल पूछा था। उन्होंने पूछा था कि क्या आपने किरण राव से पूछा है कि वो किस देश में जाना चाहती है? क्या आपने उन्हें बताया कि इस देश में आपको Aamir Khan बनाया है? ये भी आ, उस वक्त Anupam Kher की ओर से आ, ट्वीट किए गए थे। यानी पहला मौका नहीं है जब Anupam Kher ने Aamir Khan को लेकर इस तरह से जवाब दिया हो, बल्कि इससे पहले जब देश के खिलाफ कहीं ना कहीं इस तरीके के बयान उनके सामने आए हैं तो उस पर भी Anupam Kher ने सवाल पूछा है और उस वक्त भी ये पूछा था कि क्या आपने अपनी पत्नी से पूछा है कि वो कहाँ रहना चाहती है? क्या आपने उन्हें बताया है कि जिस देश की आप आलोचना कर रहे हैं, जिस देश के बारे में आप ये सब कुछ बोल रहे हैं, उस देश ने ही आपको Aamir Khan बनाया है और ये देश जाहिर तौर पर बखूबी तरीके से जानता है कि अगर आ, उसने Aamir Khan को Aamir Khan बनाया है तो आ, कहीं ना कहीं आ, उसे आ, जमीन पर लाने में एक सेकंड भी नहीं लगेगा। जिस तरह से laal singh chaddha रिलीज हुई लेकिन थिएटर में दर्शक नहीं मिल पाए, जो फिल्म के तमाम शोज थे वो खाली नजर आए, दर्शक नहीं पहुंच रहे थे, जिसकी वजह से तमाम शोज जो हैं वो रद्द भी करने पड़े। इतने महंगे बजट की फिल्म जो कि 100 करोड़ का आंकड़ा भी पार नहीं कर पाई, ये इस तरीके से laal singh chaddhaफ्लॉप साबित हुई है। तो कहीं ना कहीं आ, मुश्किलों में laal singh chaddha फंसी हुई है। आ, रिलीज के बाद भी आ, कोई खास रिस्पांस दर्शकों का नहीं मिला। Boycott ट्रेंड का बड़ा असर laal singh chaddha पर देखने को मिला। आपको ये बता दें कि Anupam Kher वो एक्टर हैं जो कि Aamir Khan के साथ कई फिल्मों में काम कर चुके हैं, लेकिन इन सब के बावजूद इस तरीके से उन्होंने साफ तौर पर अपना जो कहीं ना कहीं रिएक्शन था वो फिल्म को लेकर दिया है। उन्होंने कहा है कि अगर आपने इस तरीके के बयान दिए हैं तो जाहिर तौर पर आपको खामियाजा भुगतना पड़ेगा। तो आपको ये बता दें कि Anupam Kher ने जो बयान दिया है, दरअसल ये हैरान इसलिए भी करता है क्योंकि Aamir Khan के साथ वो ए दिल है कि मानता नहीं और दिल में काम कर चुके हैं। ये फिल्में थी जिनमें उन्होंने Aamir Khan के साथ काम किया है, लेकिन Anupam Kher की ओर से ये साफ तौर पर कहा गया है कि अगर आपने कुछ बयान दिया है तो निश्चित रूप से परिणाम बाद में कष्टदायक होंगे और इसके जिम्मेदार कहीं ना कहीं Aamir Khan ही है कि laal singh chaddhaफ्लॉप हुई है। साथ ही साथ Kareena Kapoor खान के भी जो नेपोटिज्म को लेकर बयान रहा है, जिस तरीके से उन्होंने ये कहा था कि हम जबरदस्ती नहीं करते कि आप हमारी फिल्में देखने के लिए थिएटर में जाएं, और उन तमाम बयानों का ही ये असर है कि laal singh chaddha इस तरह से Box Office पर पूरी तरीके से फ्लॉप साबित हुई है। तो फिलहाल ये laal singh chaddha को लेकर Anupam Kher ने रिएक्शन दिया है, लेकिन सिर्फ ये फिल्म laal singh chaddha ही नहीं बल्कि इसके अलावा ही बॉलीवुड की कई फिल्में हैं जो फिलहाल Boycott का सामना कर रही हैं, फिर चाहे वो अक्षय कुमार की फिल्म रक्षाबंधन ही क्यों ना हो या फिर इसके अलावा हाल ही में जो taapsee pannu की फिल्म Dobaaraa रिलीज हुई है वो भी लगातार Boycott का सामना कर रही है। आ, लोग इंटरेस्टेड नहीं हैं कि वो इन तमाम एक्टर एक्ट्रेसेस की फिल्में देखने के लिए थिएटर में पहुंचे, इन पर अपना पैसा खर्च करें जो कहीं ना कहीं देश का अपमान करते हैं, जो देश की छवि को धूमिल करने का काम जिनके द्वारा किया जाता है, जिस तरह से कहीं ना कहीं देश विरोधी बयान इनके सामने आते हैं, किस तरह से देश को सांप्रदायिक दंगे की आग में भड़काने की साजिश इनके जरिए ही रची जाती है। इन फिल्मों की स्क्रिप्ट ऐसी लिखी जा रही है कि कहीं ना कहीं देश में माहौल खराब करना इनका मकसद और एक वर्ग विशेष को टारगेट करना इनका मकसद फिलहाल इनकी कहानी में नजर आ रहा है। और यही तमाम चीजें हैं कि इस तरह से ये Boycott ट्रेंड जो है बॉलीवुड को लेकर ये देखने को मिल रहा है और इस तरह से एक के बाद एक बॉलीवुड की जो फिल्में हैं वो ब्लॉकबस्टर साबित होने के बजाय इस तरीके से फ्लॉप साबित हो रही हैं। कह सकते हैं कि बॉलीवुड में अब जो फिल्मों में रेस है वो इस बात को लेकर चल रही है कि आखिर कौन सी फिल्म आ, कितनी फ्लॉप होगी, क्योंकि पहले एक ट्रेंड था कि बॉलीवुड में कि कौन सी फिल्म ब्लॉकबस्टर साबित होगी, लेकिन आज कहीं ना कहीं ये ट्रेंड भी वक्त के साथ बदल चुका है। जिस तरीके से बॉलीवुड कहीं ना कहीं वक्त के साथ बदला है, जिस तरीके से बॉलीवुड कहीं ना कहीं मनोरंजन के बजाय राजनीतिक खेल ज़्यादा खेल रहा है, इस तरीके की कहानियां बुनी जा रही हैं, इस तरीके से दर्शकों के सामने कंटेंट परोसा जा रहा है, तो ये तमाम वजह हैं कि आज इस तरीके से Hashtag boycott Bollywood completely, ये तमाम जो हैशटैग हैं वो ट्रेंड कर रहे हैं और इसी कड़ी में Anupam Kher का ये बड़ा बयान सामने आया है, जिसमें उन्होंने साफ तौर पर laal singh chaddha के फ्लॉप होने पर कहीं ना कहीं उसके एक्टर Aamir Khan को ही जिम्मेदार ठहराया है। फिलहाल आपकी इस पूरे मामले पर क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।